Hello friends, welcome to Sapna simple and easy cooking. आज हम बनाएंगे Multipurpose Batter, जिससे हम Idli, Dosa, Uthappam या Aappe भी बना सकते हैं। इसके लिए हमने लिया है तीन कप चावल। आप बासमती चावल छोड़ के कोई भी चावल ले सकते हैं। एक कप साबुत उड़द दाल, इसे उड़द गोटा भी कहते हैं। अब चावल और उड़द दाल को तीन से चार बार पानी से अच्छी तरह से धो लेंगे। हमने चावल और दाल को धो लिया है। अब इसे पानी में छह से आठ घंटों के लिए भिगो कर रखेंगे। उड़द दाल में हमें ज़्यादा पानी डाल के भिगोना है क्योंकि ये भीग के ज़्यादा फूल जाती है। अब उड़द दाल में एक छोटा चम्मच Methi Dana डालेंगे। अब हम इसे छह से आठ घंटों के लिए भिगो के रख देंगे। छः घंटों तक पानी में भिगोने के बाद आप देख सकते हैं चावल और दाल भीग कर अच्छी तरह से फूल गए हैं। अब हम मिक्सर में इसे ग्राइंड कर लेंगे। हमें दाल का पानी फेंकना नहीं है, हम उसी पानी को Batter स्मूथ करने के लिए यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम उड़द दाल को मिक्सर में स्मूथ Paste होने तक ग्राइंड करेंगे। दाल को हमने मिक्सर में पीसकर स्मूथ Paste बना लिया है। अब इसे एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे ताकि Batter को फूलने के लिए जगह मिले। अब चावल को भी पीसकर स्मूथ Batter बना लेंगे। अब चावल के Batter को दाल के Batter में डालेंगे। अब इसमें भिगोई हुई दाल का पानी डालकर इसे आठ से दस मिनट के लिए अच्छी तरह से फेंटते रहेंगे। आठ से दस मिनट तक हाथों से फेंटने के बाद आप देख सकते हैं Batter काफ़ी स्मूथ हो गया है। अब हम Batter को खमीर होने के लिए आठ से बारह घंटों के लिए ढक कर रखेंगे। आठ से बारह घंटों के बाद आप देख सकते हैं Batter खमीर हो गया है। सिर्फ तीन चीज़ें डालकर ही Batter बहुत अच्छी तरह से खमीर हो गया है और फूल गया है। अब इसे मिक्स कर लेंगे। Batter खमीर होने के बाद इसमें खट्टापन ना आए, इसलिए हमें इसे फ्रिज में रखना है। अब इसी Batter से हम Idli बनाएंगे। आप देख सकते हैं Idli बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बन गई है। अब उसी Batter से हम Aappe बनाएंगे। आप देख सकते हैं Aappe अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी हो गए हैं। अब हम उसी Batter से Dosa भी बनाएंगे। आप देख सकते हैं Dosa बहुत ही जालीदार और क्रिस्पी बन गया है।
अगर आपको ये Multipurpose Batter की रेसिपी अच्छी लगे तो आप इसे ज़रूर बनाइए। Thank you.